इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Ayodhya railway station redevelopment के बारे में। अयोध्या में श्री राम के भव्य मंदिर बनाने का काम अब स्टार्ट हो गया है। अब अयोध्या का रेलवे स्टेशन भी ram mandir की तरह काफ़ी भव्य बनेगा। लगभग दो सौ करोड़ के बजट से Indian railway Ayodhya railway station को वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन की तरह डेवलप कर रही है। अयोध्या में रेलवे स्टेशन को रीडेवलप करने के साथ एयरपोर्ट भी अंडर कंस्ट्रक्शन है और अब I S B T यानी कि बस स्टेशन भी बन रहा है। इस वीडियो में हम लोग सब कुछ डिटेल्स में जानेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। अयोध्या को एक बहुत बड़े रिलीजियस टूरिज्म डेस्टिनेशन की तरह डेवलप करने का गवर्नमेंट का प्लान है। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है कनेक्टिविटी। कनेक्टिविटी के लिए एयरपोर्ट, बस स्टेशन और रेलवे स्टेशन के अलावे हाईवे को भी अपग्रेड किया जा रहा है। अयोध्या में एयरपोर्ट का भी निर्माण हो रहा है। नए एयरपोर्ट की घोषणा दो हज़ार अठारह में ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा किया गया था। इस साल के बजट में एयरपोर्ट के लिए पाँच सौ करोड़ रुपए अलॉट किया गया है। अयोध्या में पहले से ही एयर स्ट्रिप बना हुआ है जो केवल वी I P के मूवमेंट के लिए यूज होता है। उसी एयर स्ट्रिप को डेवलप करके एक नया एयरपोर्ट बनाया जाएगा। वर्तमान में एयरपोर्ट के लिए लैंड एक्विजिशन का काम प्रोग्रेस में है। एयरपोर्ट के बाद अयोध्या में रेलवे स्टेशन का भी कायाकल्प हो रहा है, जिसके बारे में हम लोग आगे डिटेल्स में देखेंगे। एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन के बाद अयोध्या में इंटर स्टेट बस टर्मिनल यानी कि I S B T का भी निर्माण किया जा रहा है और नया बस स्टेशन बनाने के लिए सात करोड़ रुपए उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा अयोध्या को अलॉट किया गया है। इसके अलावे दो सौ पचास करोड़ रुपए के बजट से हाईवे को भी अपग्रेड किया जाएगा, यानी कि अयोध्या तक पहुंचने के लिए ट्रांसपोर्ट के सारे मोड को डेवलप किया जा रहा है। इस सब के अलावे टूरिस्ट और श्रद्धालु के सेफ्टी और सिक्योरिटी का ख्याल रखते हुए लगभग आठ करोड़ रुपए के बजट से अयोध्या में पुलिस बैरक भी बनाया जाएगा। साथ ही लोकल टूरिस्ट स्पॉट को भी डेवलप किया जा रहा है, जैसे सोलह करोड़ रुपए के एस्टिमेटेड बजट से तुलसी स्मारक को डेवलप किया जा रहा है। सरयू नदी के घाट को ऑलरेडी डेवलप किया गया है, जिसे फ्यूचर में और ब्यूटीफुल बनाया जाएगा। चलिए अब जान लेते हैं Ayodhya railway station के रीडेवलपमेंट के बारे में। Ayodhya Railway Station को रीडेवलप करके वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी के साथ ram mandir की तरह भव्य बनाया जा रहा है। वर्तमान में भी Ayodhya Railway Station मंदिर के डिजाइन में ही बना है, लेकिन नया डिजाइन काफ़ी भव्य और मनमोहक है। दो सौ करोड़ रुपए से ज़्यादा खर्च करके Ayodhya Railway Station को रीडेवलप किया जा रहा है, जिसमें से लगभग सौ करोड़ केवल स्टेशन बिल्डिंग को बनाने में ही खर्च होगा। नया रेलवे स्टेशन का डिजाइन इस तरह से किया गया है कि स्टेशन बिल्डिंग के टॉप पर मुकुट के डिजाइन में गुंबद दिखेगा। रेलवे स्टेशन के बिल्डिंग का जो फ्रंट सेक्शन होगा उसमें लगभग सत्ताईस फीट हाइट की और लगभग तीस फीट चौड़ाई में एक बड़ा सा बरामदा बनाया जा रहा है, जिसे म्यूजियम की तरह डेवलप किया जाएगा। रेलवे स्टेशन तक पैसेंजर को आसानी से पहुंचने के लिए दो फ्लाईओवर भी बनाया जाएगा।
वर्तमान में ayodhya station यानी कि अयोध्या जंक्शन पर केवल तीन प्लेटफॉर्म है और एवरेज पाँच हज़ार पैसेंजर डेली इस रेलवे स्टेशन से ट्रैवल करते हैं। लेकिन रेलवे का मानना है ram mandir बनने के बाद अयोध्या से डेली लगभग साठ हज़ार पैसेंजर ट्रैवल करेंगे। अयोध्या आने वाले श्रद्धालुओं की संख्या में काफ़ी बढ़ोतरी होगी, इसीलिए ayodhya station पर प्लेटफॉर्म की संख्या तीन से बढ़ाकर सात किया जा रहा है। ayodhya railway station पर दो फुट ओवरब्रिज बनाया जाएगा। इसके साथ ही V I P waiting lounge, special guest house, auditorium, food plaza और रेस्टोरेंट्स भी बनाया जाएगा। साथ ही वेटिंग लॉन्ज का एक्सपेंशन किया जाएगा। तीन नए रेस्टरूम बनाए जाएंगे ए सी फैसिलिटी के साथ और मेल और फीमेल के लिए डोरमेट्री भी बनाया जाएगा। पैसेंजर की कंफर्ट के लिए लिफ्ट, एलिवेटर और ट्रैवलर भी लगाया जाएगा। कुल मिलाकर ayodhya railway station को वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन बनाने का रेलवे का प्लान है। इंडिया में और भी कई सारे रेलवे स्टेशन को रीडेवलप किया जा रहा है, जैसे हबीबगंज, गांधीनगर, आनंद विहार, अमृतसर, चारबाग। लेकिन उन रेलवे स्टेशन में और अयोध्या में एक बड़ा सा डिफरेंस है। उन रेलवे स्टेशन को I R S D C develop कर रही है पी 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 मॉडल पर, जबकि अयोध्या को इंडियन रेलवे खुद डेवलप कर रही है। अगर एकदम आसान भाषा में समझें तो दूसरे रेलवे स्टेशन को प्राइवेट कंपनीज डेवलप कर रही है और बदले में आपसे चार्ज वसूलेगी, जबकि अयोध्या में ऐसा कुछ भी नहीं है। ayodhya railway station को इंडियन रेलवे खुद डेवलप कर रही है। ayodhya railway station को दो फेज में डेवलप किया जा रहा है और फर्स्ट फेज अगले साल यानी कि जून दो हज़ार इक्कीस में कंप्लीट हो जाएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप किसी दूसरे प्रोजेक्ट के बारे में डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट करके बताइए। इस वीडियो को दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए और हमसे जुड़े रहने के लिए आप इस चैनल papa construction को सब्सक्राइब कर सकते हैं।